Hello everyone, welcome to knowducation. Guys, कल यानी कि सैटरडे को delhi university ने अपनी second cut off release कर दी है। second cut off release करने के बाद ऐसा देखने को मिला है कि ऐसे बहुत सारे कॉलेजेस हैं जिनमें काफ़ी सारे कोर्सेज़ के लिए सीट्स बंद की जा चुकी हैं। ये कट ऑफ्स du की ऑफिशियल वेबसाइट www.du.ac.in पर ईजिली अवेलेबल है। अगर आपने अभी तक वो कट ऑफ्स नहीं देखी हैं तो जल्दी से जाकर देख लीजिए। second cut off के अगेंस्ट admission process मंडे यानी कि नाइनटीन्थ अक्टूबर से स्टार्ट हो जाएगा। ये admission process नाइनटीन्थ से लेकर ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर तक चलेगा। तो आप लोग नाइनटीन्थ से जल्दी से अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह अपलोड करने के लिए डाल दें, क्योंकि जैसा कि आपको पता ही होगा फर्स्ट cut off में बहुत से बच्चों को ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी थी कि उनके डॉक्यूमेंट बहुत देर बाद जाकर वेरीफाई हुए थे। तो आप लोग फर्स्ट डे ही ट्राई करना कि कॉलेजेस के लिए अप्लाई कर दें। एक और बात ध्यान रखें कि cut off को अच्छे से चेक करें, किसी गलत कोर्स में अप्लाई ना कर दें, क्योंकि उसके बाद भी आपको काफ़ी सारी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। तो दोस्तों, अब आते हैं वीडियो के सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट पर, जो है कि क्या नेक्स्ट cut off यानी कि थर्ड cut off में भी ये सीट्स ऐसे ही देखने को मिलेंगी? क्या नेक्स्ट cut off में भी सभी कॉलेजेस अपने जो भी बाकी के कोर्सेज बचे हैं जो अभी ओपन हैं उन्हें भी क्लोज़ कर देंगे? क्या जिनको एडमिशन नहीं मिल पाया है first and second cut off में, क्या उन्हें आने वाली थर्ड cut off में भी एडमिशन नहीं मिलेगा? तो ऐसे बहुत से सवाल आप लोगों के मन में आ रहे होंगे, तो इन्हीं सब क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाली हूँ। तो दोस्तों, पहले तो मैं आपको ये बता दूँ कि जिन भी कॉलेजेस में cut off क्लोज़ हुई है उसका ये मतलब नहीं है कि नेक्स्ट cut off में भी वो कोर्स के लिए cut off क्लोज़ ही रहेगी। इसको अगर मैं एग्जांपल की मदद से समझाऊं तो हंसराज कॉलेज में फोर कोर्सेज़ के लिए cut off को इस cut off में, second cut off में क्लोज़ कर दिया जा चुका है। तो जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये कोर्सेज़ हैं botany, mathematics, Hindi and history. तो अब क्वेश्चन ये आता है, क्या नेक्स्ट cut off में भी ये चारों कोर्सेज क्लोज ही रहेंगे? तो दोस्तों, ऐसा नहीं है, ज़रूरी नहीं है कि नेक्स्ट cut off में भी ये चारों के चारों कोर्सेज क्लोज ही रहें। पॉसिबल है कि थोड़ी सी सीट्स जो हैं वो वेकेंट होंगी और चार में से चार नहीं तो कम से कम एक या दो कोर्स तो फिर से ओपन होगा ही होगा। तो आप लोग बहुत ज़्यादा घबराइए मत इन कट ऑफ्स को देखकर कि अब तो क्लोज़ हो गया है, अब तो हमें एडमिशन मिलेगा ही नहीं। ऐसा नहीं है। क्लोज़ होने का मतलब है कि वो सिर्फ उस cut off में क्लोज़ हुआ है। चांसेस हैं बहुत ज़्यादा कि नेक्स्ट cut off में वो कोर्स फिर से ओपन हो जाए।
लेकिन दोस्तों, अब इसका मतलब ये भी नहीं है कि नेक्स्ट कट ऑफ में वो कोर्स कंपल्सरीली ओपन होगा ही होगा। तो ये कम्प्लीटली डिपेंड करता है। अब किस चीज़ पर डिपेंड करता है वो भी मैं आपको बता दूं। अब हंसराज कॉलेज का ही एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए कि जिन लोगों ने फर्स्ट कट ऑफ में हंसराज कॉलेज में अप्लाई किया था वो second cut off में हंसराज से विड्रॉ करा लेते हैं, क्योंकि हो सकता है उन्हें हंसराज से भी अच्छा कोई कॉलेज मिल गया हो, या फिर उन्हें उनका कोई पसंदीदा कॉलेज जो उनके घर के पास हो या जो भी कोई हो वो मिल गया हो, इसलिए उन्होंने अब हंसराज से second cut off में विड्रॉ करा लिया। तो ऐसे में जब second cut off में विड्रॉ कराया गया है तो second cut off के फुल होने के बाद अब ऐसी बहुत सी सीट्स होंगी जो वैकेंट हो गई होंगी, क्योंकि बच्चों ने हंसराज से ट्रांसफ़र करा लिया है। तो ये जो वैकेंट सीट है इसकी जो कट ऑफ है वो थर्ड कट ऑफ लिस्ट में आएगी। तो दोस्तों बेसिकली ये ट्रांसफ़र वाला प्रोसेस जो है कंटिन्यू होता ही रहता है। आपको जब भी कोई अच्छा कॉलेज मिलता है आप उस कट ऑफ में अपना कॉलेज ट्रांसफ़र करा लेते हो, तो नेक्स्ट कट ऑफ में उस कॉलेज के लिए जो सीट्स हैं वो खाली हो जाती हैं और फिर इसलिए नेक्स्ट कट ऑफ में उस कोर्स को खोल दिया जाता है। तो I hope थोड़ा थोड़ा आपको क्लियर हुआ होगा। इसीलिए आप लोग ये मत सोचिए कि अगर क्लोज़ हो चुका है, हंसराज की नहीं और भी बहुत से कॉलेजेस की बात कर रही हूँ, तो अगर उनका कट ऑफ अभी के लिए किसी कोर्स के लिए क्लोज़ हो गया है तो ये ज़रूरी नहीं है कि नेक्स्ट कट ऑफ में भी वो क्लोज़ ही रहेगा। चांसेस हैं कि वो फिर से ओपन होगा। तो आप लोग बहुत ज़्यादा पैनिक मत कीजिए। लेकिन हाँ, आपको मेरी ये भी एडवाइस है कि इस कट ऑफ में आपको जो भी कॉलेज मिल रहा है, ऑफ कैंपस, इवनिंग जैसा भी कॉलेज, आप उसमें अप्लाई कर दो, क्योंकि थर्ड कट ऑफ का कुछ पता नहीं है। हालांकि आपको पैनिक नहीं करना है, चांसेस हैं कि कोर्सेज खुलेंगे, बट इसका मतलब ये नहीं है कि आप उसी होप में बैठकर अभी के लिए कहीं भी एडमिशन ना लो। तो ऐसी गलती बिल्कुल मत करना। बाकी all the very best for your admission process. अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप knowducation से इंस्टाग्राम पर जुड़ सकते हैं, वहाँ पर मैं आपको कई सारी अपडेट्स देती रहती हूँ यूट्यूब से भी पहले, तो फॉलो ज़रूर करें। दोस्तों ये वीडियो सिर्फ उन बच्चों के लिए बनाई गई है जो कंफ्यूज थे, जो मुझसे बार बार पूछ रहे थे कि अब क्या होगा, हमें तो कहीं एडमिशन नहीं मिला, तो ये उनके लिए ही है। आप लोग घबराइए मत, थर्ड कट ऑफ भी अभी आनी बाकी है। I hope video helpful लगी है। वीडियो हेल्पफुल लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और ऐसी ही और वीडियोस देखते रहने के लिए चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर दें।